हेलो फ्रेंड्स, मैं सुप्रिया सिंह आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल इजी किचन हैक्स में। आज मैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा अच्छी लगे तो शेयर भी करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी मलाई मटर। बनाना बहुत ही आसान है, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने रफली काट लिया है, इसे डाल देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे 10 से 12 काजू, दो हरी मिर्च डालेंगे। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो फ्रेश वाली लहसुन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, तो आपको पाँच से छह कलियाँ डालनी होगी। वन स्पून जिंजर पेस्ट, अदरक का पेस्ट। अदरक भी आप चाहें तो फ्रेश डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट जो है घर पे बनाया है और स्टोर करके रखा है, तो इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। जिंजर गार्लिक एक साल तक स्टोर कैसे कर सकते हैं घर पे, उसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाली है, आप चाहें तो आप चेक कर सकते हैं। एक मिनट के लिए प्याज को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर भून लेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो बड़े साइज में कटे हुए टमाटर, इसे रफली काट लिया है। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे आधा कप पानी। अब इसे ढक देते हैं और लो फ्लेम पर हम इसे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। पूरे 10 मिनट हो गए हैं, हम एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारा टमाटर प्याज पक गया है। अब इस टाइम पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और हमारा ये जो मिक्सचर है मसाला, इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। यहाँ पे मसाला मैंने ग्राइंडर में निकाल लिया है और इसे फ्रीज में रख दिया था, ये ठंडा हो चुका है। यहाँ पे हमारा मसाला ग्राइंड हो गया है, इसे रखते हैं साइड में। सेम कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। यहाँ पे मैंने मेथी धो के रखी है, हम डाल देंगे। पूरा एक बंच जो आता है मेथी का, उसका इस्तेमाल किया है मैंने। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप मटर। पाँच मिनट के लिए हम मटर को और मेथी को भून लेंगे। इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है, बस ऐसे ही भूनना है। अब मैं इसे ढक देती हूँ ताकि जो मेथी है वो गल जाए और हमारा मटर भी पक जाए साथ ही साथ। ये देखिए हमारी मेथी पूरी गल चुकी है और जितनी क्वांटिटी हमने यूज़ की थी उसकी आधी हो गई है। अब इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। अब यहाँ सेम कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। चाहे हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा के चटकते ही हम यहाँ पे डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची।
एक काली इलायची, तीन से चार लौंग और एक लाल मिर्च को मैंने इस तरीके से तोड़ लिया है, इसे डाल देंगे। लाल मिर्च डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। ये सारे मसाले अगर आपको खड़े ना पसंद हो तो आप प्याज टमाटर के साथ इन मसालों को भून करके भी ग्राइंड कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे अपना ये पिसा हुआ मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे ढक देते हैं और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे पूरे पाँच मिनट हो गए हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हमारा मसाला अच्छे से भून गया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे अपना मेथी और मटर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम यहाँ पे डाल देंगे क्रीम। तो मैं यहाँ पे आधा कप क्रीम डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मलाई डालते समय गैस की फ्लेम को आप लो रखिएगा। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा कप पानी। अब इसे ढक देते हैं। पाँच मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे लो फ्लेम पर। फ्रेंड्स, इसे पकते हुए पूरे पाँच मिनट हो गए हैं, हम चेक कर लेते हैं। अब ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और हमारी मेथी मलाई मटर बन करके तैयार है सर्व करने के लिए।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.